क्रिपया हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बिल आइक ओन दबाएं दो अक्टूबर राष्ट्र पिता महात्मा गांधी की 150 वी जेनती पर सरकार बड़ा फैसला ले रही है इस दिन एक बार इस्तमाल होने वाले प्लास्टिक पर पूरी तरह से पाबंदी लग जाएगी बाजार में कोई भी सामान लाने, सबजी लाने में आपको भले ही सुविधा होती हो लेकिन इस से होने वाला नुकसान इन सुविधाओं से बहुत बड़ा है जारखंड राजे में कई बार प्लास्टिक पर बैन की कोशिश होई लेकिन हर बार एक समय के बाद फिर सिंगल यूज प्लास्टिक बाजार में आ जाता है जारखंड खादी ग्रामद्योग बोर्ड ने जूट की ठेली का चलन बाजार में लाया था लेकिन समय के साथ इसकी मांग पूरी नहीं हो सकी और बाजार में फिर एक बार सिंगल यूज प्लास्टिक का चलन शुरू हो गया आप जागरूख हों और सिंगल यूज प्लास्टिक से दूरी बनाए रखें इसके लिए जरूरी है कि आप इससे होने वाले खतरनाक असर को समझ सकें इसके लिए आपको जानना जरूरी होगा कि सिंगल यूज प्लास्टिक है क्या इससे खतरनाक परिनाम क्या होते हैं और इन प्लास्टिक की जगह से कौन सी चीजों का इस्तमाल किया जा सकता है क्या है सिंगल यूज प्लास्टिक नाम से ही जाहिर है एक बार हैं इस्तमाल होने के लाइक प्लास्टिक इसमें सिर्फ प्लास्टिक के थैलिया नहीं है थैलियों के सलाथ है ग्लास, प्लेट, छोटी कटूरी, बोतल, स्ट्रॉव और कुछ पाउच जो सिर्फ एक ही बार इस्तमाल हो सकते हैं इसलिए इन्हें सिंगल यूज प्लास्टिक कहा जाता है सडक के किनारे या कहीं भी आप इसे पड़ा देख सकते हैं इस तरह की प्लास्टिक पेट्रोलियम उत्पाद होते हैं इनके उत्पादन पर खर्च बहुत कम होता है इसलिए आसानी से और कम कीमत पर बाजार में उप प्लास्ट पर भी बुरा असर पड़ता है जितनी भी प्लास्टिक का इस्तमाल हम करते हैं उनमें से करीब एक 90 फिस प्लास्टिक रिसाइकल नहीं होती एक वर्ष में बावन हजार से जादा प्लास्टिक के माइक्रोन के कन खाने पीने और सांस के जरिए इंसान के अंदर जा रहे हैं इसमें अगर वायू प्रदिशन को भी जोड़ दें तो हर साल करीब एक लाख एक कीस हजार माइक्रो प्लास्टिक कन खाने पीने और सांस के जरिए एक ब्यस्क पूरुस के सरीर में जा रहे हैं मन उसको रूख से लड़नी की छमता इससे कम होती है जनन प्रज 2050 तक समुद्र में मचलियों से अधिक संख्या इन प्लास्टिक की होगी हम जारतर इस तरह के प्लास्टिक के कचड़ों का क्या करते हैं अब समझ लीजिए कि प्लास्टिक के जलने से उत्सवर्जित होने वाली कार्वन डाइकसाइट की मातरा 2030 तक तीन गुना हो जाएगी सिंगल यूज प्लास्टिक को अगर जमिन के अंदर दबा कर नस्ट करने की कोशिस होती है तो यह नस्ट नहीं होता है बलकि कई छोटे छोटे चोटे टुकुडों में बटकट खतरनाक रसायन पैदा करता है जो मिट्टी के उपजाव छमता को नुकसान पहुचाता है मिट्टी के जरीए एक खतरनाक जहरीला रसायन आपके खादे पदार्थ में पहुचता है पानी में पहुचता है जिससे मानो सरीर को काफी नुकसान पहुचता है पूरी दुनिया में हर मिनट लगवग 10 लाग प्लास्टिक की बोतले खरीदी जाती है प्लास्टिक के थैल का खतरनाक असर पर्यावरन और स्वास्त पर हो रहा है इसके लावा हर साल करीब 11 लाग समुद्री पक्षी और जानवरों को प्लास्टिक के वज़े से मौत हो रही है 90 फिस्दित पक्षियों और मचलियों के पेट में प्लास्टिक मिल रही है एक रिसर्च के मुताबिक कर प्लास्टिक प्रदूर्शन के कारण लूप्थ होने के कगार पर हैं सिर्फ समुद्री जीव ही नहीं इसका असर आप पर भी पड़ रहा है एक रिशर्च कहता है कि आसतन हर साल 70,000 माइक्र प्लास्टिक का सेवन आप कर रहे हैं इस रिपोर्ट में हमने आपको बताया कि प्लास्टिक कितना खतरनाक है और इसका असर क्या हो रहा है अब आपके पास विकल्प क्या है उस पर नज़र डालिए आप कोल्ड रिंग या प्लास्टिक के स्ट्रौ का इस्तमाल करते हैं आप पेपर के स्ट्रौ का इस्तमाल कर सकते हैं पानी के बोतल जो प्लास्टिक मे की जगह आप लकडी के चमच का इस्तमाल कर सकते हैं हमारे पास विकल्प है बस जरूरत है उन्हें आदत में लाने की आप गांधी जैन्ती पर प्लास्टिक पर पूरी तरह से पाबंदी लगने का इंतजार मत कीजिए कोशिश कीजिए कि आज से ही अभी से ही प्लास्टिक इस्तमाल को बंद कर सकें धन्यवाद कि आपने पूरा वीडियो देखा नमस्कार